हलो फ्रेंट्स स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में जो हमारा प्रिवेस वीडियो लेक्चर था उसमें हम लोगोंने प्रॉब्लेम सेट 1.5 में का क्वेशन नमबर 4 सौल गया था तो आज के लेक्चर में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं क्वेशन नमबर 5 तो किस तरह से फ्रेंट्स हमारा क्वेशन नमबर 5 और इन्हें हम कहा प्लेस कर रहा है ट्रक में जिसकी कैपसिटी कितनी है 10 टॉंस है 10 टॉंस या टॉंस इस टॉंस वेट तो ऐसा हमारे पास एक ट्रक है जिसमें 10 टॉंस वेट बढ़ सकता है आगे बढ़ता है फ्रेंट्स when 150 boxes of type A and 100 boxes of type B are loaded in a truck its weight is 10 tons ओके तो एक condition given है कि अगर हम लोग A type के 50 box रखते हैं और B type के 100 box रखते हैं तो उसका total weight कितना बंद रहा है? 10 tons बंद रहा है बट उन्होंने आगे हमें दिया है second condition कि when 260 boxes of type A are loaded in a truck it can accommodate 40 boxes of type B so that it is fully loaded मतलब अगर हम लोगों ने 260 boxes रखे A type के तो उसमें B type के कितने box बाइट सकते हैं? 40 box so that it is fully loaded fully loaded मतलब उसका weight कितना बनेगा? उसका weight बनेगा उसके capacity कितना और वो कितना है? 10 tons है, correct है? उन्होंने बोला है find the weight of each type of box okay friends, तो सबसे पहले हम यह question को समझना बहुत जरूरी था इसलिए मैंने question को अच्छे से read out किया अब हम लोग step by step उसे solve करेंगे ताकि आपको समझने में आसानी हो so please observe क्या करना है सबसे पहले? हम लोग assume करेंगे, consider करेंगे हमारे पास variable कुन से? types of boxes, a type and b type तो मैं assume कर रहा हूँ, consider कर रहा हूँ consider, क्या consider करना है मुझे? consider weight of consider weight of what we say weight of a type box a type box is is कितना है हमारे पास let us say x kg है कितना है? x kg अब given हमारे पास turns में है बड़ मैं assume किस कराम में कर रहा हूँ? kg के ठीक है? और हम लोग assume करेंगे कि weight of क्या assume क्या मैंने? weight of b type of box weight of b type of box is कितना है? y kg तो हम लोगों ने assume किया कि जो हमारा a type का box था उसका weight है x kg और हमारा जो b type का box है उसका weight है y kg, correct है friends तो आगे बढ़ते हैं और हमारे data के तरफ ध्यान देते हैं अगर आप अच्छे से observe करोगे तो आपको जो weight दिया है, ओकिस टर्म में दिया है turns के term में दिया है तो आप सभी को पता है कि हमारे पास जो one turn होता है तो one turn मतलब कितना kg होता है तो one turn मतलब होता है 1000 kg अगर आपको पता नहीं है तो आप यह याद कर लो मैं इसे star mark कर देता हूँ one turn मतलब कितना होता है होता है 1000 kg तो अभी हमारे पास कितना turn है हमारे पास है 10 ton, मतलब हम क्या बोलेंगे, 10 tons मतलब क्या रहेगा, 10 ton मतलब रहेगा, 10 multiplied by 1000, correct है, which is equal to hot, which is equal to 10,000 kg, correct है friends, तो हमारा जो truck है, उसकी capacity कितनी थी, 10 tons थी, 10 tons capacity है, मतलब कितनी है, 10,000 kg उसकी capacity है, तो यह हम लोगों ने यहां पर conversion factor use किया, अब simply friends हमें क्या करना है, जो given conditions है, उनको use करना है, तो मैं यहां पर बोलूँगा, therefore, by first condition, by first condition, ठीक है, by first condition, अब मैं पूरी condition as it is, यहां नहीं लिकरा हूँ, अगर आप चाहो तो पूरी के पूरी condition लिख सकते हो, क्या है friends आपकी condition, आपकी condition यह है, कि अगर आप, when 150 boxes of type A and 100 boxes of type B are loaded in a truck, its weight is 10 kg, मतलब, A type के box का weight कितना है, X, और हम लोग उसकी कितने boxes रखने वाले है, 150, so our final weight will be 150 multiplied by X, correct है, उसी के साथ, B type के box का, एक box का weight कितना है, Y, और हम लोग कितने boxes रखने वाले है, 100 boxes, so, जब हम लोग 150 type of A boxes and 100 boxes of, what we say, B type, जब रखेंगे, तो हमारा total weight कितना बनेगा, 10 kg बनेगा, मतलब, हमारी condition कुछ इस तरह से, 150 boxes of type A, मतलब, simply, 150 multiplied by A type का weight कितना है, X, plus 100 boxes of B type, और B type का weight कितना है, Y, मतलब, कितना, 100 multiplied by Y, is equal to, कितना बंद रहा है वो, वो बन रहा है, 10 tons, 10 tons, मतलब, in terms of kg कितना, that will be 10,000, correct है, 10 tons, मतलब ही, 10,000 kg, तो यह रहेगे, friends, आपकी, condition number 1, जिससे हमें, first equation मिला, I hope, आपको पहला equation समझ में आ गया होगा, इसी तरह से हम लोग, हमारी second condition, use करेंगे, क्या given है, by second condition, क्या बोलना है second condition का, उसे अच्छे से observe कीजिए, क्या है second condition का बोलना, उनका बोलना है, कि, but when 260 boxes of type A, मतलब type A के कितने boxes है, 260, तो मैं simply यहाँ पे लिखूंगा, 260 multiplied by कितना, x, correct है, plus, क्या बोलना है, when we kept 260 boxes of type A, are loaded in a truck, it can accommodate, उसमें फिर भी, और कितने बैट सकते है, 40 boxes of type B, मतलब कितना, 40 multiplied by Y, so that it can be fully loaded, fully loaded मतलब उसकी capacity complete होगी, और capacity कितनी है, 10 ton है, मतलब क्या, that is, 260x plus 40y will be equals to what, 10,000 again, and it is in terms of kg, तो यह बना आपका equation number second, तो फ्रेंट इस तरह से हमारे पास मिला equation number 1, और equation number 2, तो simply हमें यह दो equation को solve करना है, और हमारा final answer obtain करना है, I hope आपको question में के सारे condition समझ में आ गए होगे, so please solve this question, okay friends, तो आगे बढ़ते हैं, और question को solve करने की कोशिश करते हैं, क्या है हमारे पास, हमारे पास है 150x plus 100y equal to 10,000, यह था हमारा first equation, simply, हम लोग observe कर सकते हैं, कि यह जो पूरा equation है, यह 50 के multiple है, देखे 150, 100, 10,000, so we can divide this equation by 50, तो क्या कर रहा हूं है, यहाँ पर, divide by, divide by, कितने से, divide by, 50, on both side, दोनों side से, मुझे 50 से क्या करना है, divide करना है, so please divide, क्या बनेगा, 150x plus, what we say, 100y divided by what, 150, divided by 50, is equal to, कितना, friends, what we say, 10,000, 10,000, divide by कितना वापस से, 50, again, so this will become what, 3x, simply, plus, again, we can say, 100 divided by 50, मतलब कितना, 2y, is equal to, यहाँ पर क्या बनेगा, friends, simply, it will be equals to what, it will be equal to 200, और यह जो रहेगा, इसे बोलेंगे हम लोग, equation number 3, या फिर, अगर आपको divide ने करना है, तो simply, आप LHS से 50, common, ले लीजे, तो आपके पास 3x, plus 2y, बचेगा, और उसको, other side में, divide में लेके आईए, एक ही procedure है, तो हमारे पास, equation number 3, obtained हुआ, from the equation first, which is, 3x, plus 2y, equal to, कितना, 200, आगे बढ़ते हैं, friends, और हमारे equations, seconds को भी convert करने की कोशिश करते हैं, also, और क्या था हमारे पास, हमारे पास था, what we say, 260x, correct है, plus, कितना, 40y, is equal to 10,000, if I am not wrong, correct है, friends, तो इस तरह से था, हमारा, what we say, equation number second, यह था मेरा equation number second, क्या करेंगे हम लोग, simply, इस particular equation में से, मैं LHS में से 20 common ले सकता हूँ, 20 मैंने यहां से common लिए, तो कितना बचा, friends, मेरे पास, यहां पर बचेंगे, simply हमारे पास, here it will be 13x, correct है, क्योंकि 13 to the 26, and it is 0 multiple में है, तो 13x, plus, यहां से 20 common लेता हूँ, क्या बचेगा, 2y, is equal to, कितना, 10,000, आपस से आप 20 से divide भी करोगे, तो वही procedure बनेगे, कोई दिक्कत ने, 20 multiple है, it will be in a divide, so 13x, plus, 2y, is equal to, कितना, friends, that will be, 10,000, divided by, कितना, 20, so we can say, 13x, plus, 2y, is equal to, please solve it, it will be equal to what, it will be equal to, I think, 500, correct, 00, cancel, and 100 divided by 2, मतलब कितना, 500, तो यह बनेगा, आपका equation number 4, क्या-क्या, friends, simply, हम लोगोंने, equation 2 को, और equation, sorry, equation 1, और equation 2 को, simple form में, convert करने की, कोशिश की, अब हमें, simply, इने, by-up और regular method, solve करना है, we can easily observe, here it is, plus 2 है, here it is, plus 2 है, so simply, we can subtract it, तो क्या करेंगे, हम लोग, हम लोग करेंगे, equation number 4, minus equation number 5, correct, friends, fourth equation में से, sorry, equation number 4, minus equation number 3, हम लोग, fourth equation में से, third equation को, क्या करेंगे, subtract करेंगे, so please do it, क्या बनेगा, simply, 3x, sorry, 13x, plus 2y, is equal to, कितना, 500, और इसमें से, हमें, कितना, subtract करना है, हमें, subtract करना है, 3x, plus 2y, is equal to, कितना, 200, so please, solid, दीखे, subtraction कर रहा हो, मैं, इसलिए, second equation के, sign change हो जाएगे, so here it will become, minus, here it will become, again, minus, here it will become, minus, so, 13 minus 3, मतलब कितना, 10x, correct है, plus 2y, minus 2y, cancel, and, what we say, 500, divided by 200, मतलब कितना, रहेगा, 300, correct है, so, we remain with, 10x, is equal to, कितना, friends, 300, 10x, equal to, 300, so we can say, x is equal to, 300, divided by, what, 10, so, x, x की value, में, किस तरह से, मिली, 300, divided by 10, so, we can say, x is equal to, 30, simply, time, बचे, इसलिए, मैंने, say, solve कर दिया है, क्या करेंगा हम, लो, put x is equal to, 30, in equation number, 3, तो, क्या बने का, 3x, plus 2y, equal to, 200, यह, हमारा, equation number, 3, था, x की value, में, 30, रूट करी, ठीक है, so, 3 multiplied by 30, is, 90, so, 90, is, in, is, plus, on other side, it will be, minus, so, we can say, 2y, equal to, 200, minus, 90, so, 2y, is, equal to, कितना, 110, so, we can say, y, equal to, 110, divided by, कितना, 2, which is, equal to, कितनी, 55, so, हमारे पास, x की value, कितनी बनी, friends, 30, और, y की value, कितनी बनी, 35, so, we can say, therefore, x मतलब, क्या था, x मतलब था, weight of type a box, ठीक है, तो, हम लोग, क्या बोलेंगे, weight of, weight of, कितना, weight of, type a, weight of type a box, is, कितना है, वो है, 30 kg, करेक्ट है, type a box का weight है, वो है, 30 kg, and, क्या बोल सकते हैं, weight of, weight of, type b box, weight of, type b box, is, type b box का weight कितना है, वो है, 55 kg, करेक्ट है, friends, तो, हम लोग ने, type a box का weight निकाला, जो बना, what we say, 30 kg, और type b, type के, जो box था, उसका weight लिया, वो कितना बना, 55 kg, तो, इस तरह से था, friends, हमारा, question number 5, so, please, pause the video, and note down the content, I hope, आपके सारे concept, अच्छे से, clear हो गया होगे, so, इसके बाद, हम लोग, question number 6 की तरफ, मुह करेंगे, okay, friends, तो, मुह करते है, question number 6 की तरफ, क्या दिया है, question number 6 में, question number 6 में, उन्होंने बोला है, कि, out of 900 km, मतलब, total जो distance है, हो कितना है, 900 km, विशाल traveled some distance by bus, and some by airplane, ठीक है, तो, विशाल नाम का एक बंदा है, जो, 900 km में से, कुछ distance, bus से travel कर रहा है, और कुछ distance, aeroplane से travel कर रहा है, आगे उन्होंने बोला है, कि, bus travels with average speed of 60 km per hour, जो bus की speed है, travel की, वो है, 60 km per hour, and that of average speed of aeroplane is 700 km per hour, उनका बोलना है, it takes 5 hours to complete the journey, और यह journey जो है, aeroplane और bus, उसको मिला के, जो है, वो कितना time ले रहे, 500 hours, find the distance travel by bus, और उन्होंने पूछा है, कि, विशाल ने जो bus से distance travel किया है, वो आपको find करना है, तो सबसे पहले, friends, हम लोगों को यह समझ में आ रहा है, कि, यहाँ पर variables क्या है, यहाँ पर variables एक है, कि, जो speed of bus है, वो, और एक है, what we say, speed of aeroplane, but, अगर हम लोग final हमारा question देखे, तो उसमें है, distance travel by bus, तो distance के form में हमें question पूछा है, और यहाँ भी, जो given data है, वो distance के related है, तो हम लोग variables को, distance के term में consider करेंगे, तो क्या बोलूँगा मैं, simply, consider, consider करूँगा मैं, consider distance travel by, consider distance travel by, distance travel by, what we say, distance travel by bus, distance travel by bus, जो bus से distance travel किया गया है, is equal to कितना, is x kilometer, हम ऐसा assume करते हैं, and distance travel by, distance travel by, distance traveled by, what we say, distance traveled by, aeroplane, aeroplane से जो distance travel किया गया है, उसे हम लोग assume करेंगे, कि वो कितना है, वो है, is y kilometer, तो सबसे पहले मैंने assume किया, कि x kilometer मैंने bus से travel, sorry, विशाल ने bus से travel किया, और y kilometer विशाल ने, aeroplane से travel किया, as they have mentioned कि total distance कितना travel हुआ है, 900 kilometer, out of 900 kilometer बोला है, तो हम लोग उसका use करके, एक equation लिखने की कोशिश करेंगे, तो क्या बोलेंगे लोग, therefore, total distance, total distance कितना है, total distance, यह है मेरा, total distance is 900 kilometer, उन्होंने बोला है कि out of 900 kilometer, मतलब total distance 900 kilometer है, तो total distance 900 kilometer है, तो कुछ किस से travel हुआ है, bus, कुछ किस से ट्राइवल हुआ है, y, तो यह दोनों से traveling हुए है, तो हम लोग क्या बोलेंगे, therefore, x plus y, मतलब bus से जो travel हुआ है, और aeroplane से जो travel हुआ है, उन दोनों की अगर addition कर देंगे, तो वो बनेगी equal to 900 kilometer, correct है, तो यह रहेगा, friends, आपका equation number one, I hope, यह equation कैसे obtained हुआ है, यह आपके समझ में आव गया है, यहाँ तक तो बहुत आसान चीज़ थी, कि simply, हम लोगों ने क्या किया, कि assume किया, कि bus से जो travel हुआ है, हो x है, अगे बढ़ते हैं, और हम लोग समझने की कोशिश करते हैं, कि data में आगे क्या given है, आगे उन्होंने speed mention करी है, अगे उन्हों ने speed mention करी है, अगे उसी के साथ, जो final हमें एक condition दिये हुआ है, in terms of what we say, it takes 5 hours to complete journey, मतलब ये total journey का time है, बट ये जो condition है, ये in terms of क्या है, time है, क्योंकि 5 क्या है, hours, और हम सब को बता है, hours ये जो unit है, ये time का unit है, तो हमें, what we say, time के term में सोचना पड़ेगा, तो क्या बोलूंगा friends, simply हमारे पास एक formula होता है, हमारे पास क्या formula होता है, आप physics में पड़े होगी, कि speed is equal to क्या होता है, speed is equal to होता है, distance upon time, correct है friends, speed equal to होता है, distance upon time, ये formula आपको पता ही है, correct है, speed equal to क्या रहेगा, distance upon time, तो हम लोग इसके उपर से ये बोल सकते है, कि time is equal to क्या रहेगा, तो time equal to रहेगा distance upon speed अब देखिए अगर आप इसके बारे में अच्छे से सोचोगे तो आपके पास सारा data available है क्योंकि देखे आपको aeroplane का distance आपको पता है वो हम लोगों ने wire zoom किया और aeroplane की speed भी गिवन है similarly bus का distance हमें पता है जो हम लोगों ने x zoom किया और bus की speed भी हमें पता है तो यह सारा data हम लोगों को use करना है to find our next equation तो किस तरह से बनेगा हमारा next equation उसके लिए प्लीज यहा तक जो content है उसे आप वीडियो को pause करके लिख लीजे हम लोग आगे बढ़ेंगे और question को स्वाल करने की कोशिश करेंगे please pause the video and not down the content okay friends तो आगे बढ़ते हैं और question को स्वाल करने की कोशिश करते हैं क्या बोलूंगा मैं total time taken total time total time for journey ठीक है total time for journey जो हमारी journey है उसके लिए total time जो लगा है वो कैसे लगेगा वो लगेगा time for time for what we say time for travel in a bus time for travel in bus correct है plus what we say time for time for travel in a travel in what we say aeroplane correct friend तो इस तरह से हमारा क्या रहेगा ये रहेगा हमारा total time total time क्या रहेगा हमारा time for travel in a bus जो bus से traveling की ईससे लगने वाला time और aeroplane से travel की उससे लगने वाला time तो total time हमारे पास कितना है journey के लिए total time हमारे पास बना था 시간이 हमारा five hours और आप ये सोचिए कि ये आपका जो time for travel in a bus है वो किस तरह से बनेगा जो हमारा formula हम लोगों ने obtained किया था वो formula इस तरह से था time is equal to distance upon speed हम लोग क्या बोलेंगे distance by bus distance by bus distance by bus correct है upon what upon speed upon speed of bus correct है friends अगर आप previous what we say page पे जाओगे तो आप formula था time is equal to distance upon speed तो bus के लिए का मैंने distance by bus upon time for bus और उसी के लिए aeroplane के लिए क्या लिखूंगा मैं distance by aeroplane distance by aeroplane आप distance travel by aeroplane भी बोल सकते हो या आप जगा काम है इसलिए हम अच्छे से adjust कर रहा हो distance by aeroplane upon what we say speed of aeroplane speed of aeroplane तो जो data आपको पता है friends उसे put कीजे aeroplane correct है A, E, R, O, P, L, A जो data आपको पता है वो put कीजे friends क्या रहेगा हमारे पास simply 5 is equal to क्या हमारे पास distance by bus bus से हम लोगोंने कितना distance अजूम किया है x upon जो bus की speed है वो speed कितनी है वो है 60 km पर हवर correct है x upon 60 plus distance by aeroplane aeroplane से जो distance हमने अजूम किया हो कितना है friends y upon speed of aeroplane तो aeroplane कि से जो speed है वो कितनी दी है हमें वो given है 700 तो simply हमें क्या करना है इस particular equation को solve करना है तो simply यहाँ पर आप देख सकते हैं दो term in the form of fraction है तो हम लोग mathematically इससे solve करने की कोशिश करेंगे किस तरह से बिनेगा therefore 5 is equal to ठीक है मैं थोड़ा जगा काम है इसलिए अज़ेस करके लिख रहा हू x multiplied by 70 correct है x multiplied by sorry 700 x multiplied by 700 plus 60 multiplied by y 60 multiplied by कितना y whole divided by friends 60 multiplied by 700 so please solve this किस तरह से बनेगा है यह simply बनेगा 700 x correct है 700 into x is 700 x plus 16 into y is 60 y correct है is equal to कितना simply 5 multiplied by 60 multiplied by 70 sorry 700 correct है friends so please solve this it will be equal to what it will be equal to simply what we say 700 x plus 60 y will be equal to what देखे 1, 2, 3, 0 यह तो यह 3, 0 remains as it is correct है आगे solve किजे क्या बनेगा 5, 6, 30 30 मेका 0 as it is कितना 3 और 3, 7, 21 so it will be equal to something like 700 x plus 60 y equal to 2,10,000 correct है friends तो इसे अच्छे से हम लोग solve करने की कोशिश करेंगे we can see here all the terms are having 0 तो हम लोग 10 उसमें से common ले सकते हैं 10 मैंने common लिया क्या बचा हमारे पास 70 x plus 6 y is equal to कितना 2, 1 triple 0, 0, 0 correct है so 10 multiply divide कर दीजे so that will be 70 x plus 6 y is equal to कितना 2, 1, 0 triple 0 मतलब 210,000 divide by 10 10 so we are remained with 70 x plus 6 y is equal to कितना equal to बना friends हमारे पास 21,000 correct है 1, 0 cancel हो जाएगा यह रहेगा हमारा equation number second if अगर आपको याद होगा तो हमारा equation 1 जो था x plus y equal to 900 और यहाँ पे बना हमारे पास equation 2 तो हमें simply क्या करना पड़ेगा यहाँ पे मैं solve कर रहा हूँ simply as मेरे पास था हमारे पास था x plus y is equal to 1, 9, 0 correct है यह equation 1 था मेरा तो मैं क्या करूँगा इसे multiply by अब देखे adjustment के लिए करेंगे यहाँ पे 6 है तो 6 से multiply कर देता हूँ multiply by 6 ठीक है on both side दोनों side से मैं 6 से multiply करता हूँ कीजे multiply क्या बनेगा जगा का मैं directly रहा हूँ 6 into x is 6x plus 6 into y is 6y is equal to simply 0, 0 becomes as it is 6, 9 6, 9 6, 9 6, 9 कितना बनेगा that will be equal to 6 multiplied by 9 मतलब कितना 54 means 4 करी कितना 5 again 6, 1 the 6 plus 1 मतलब कितना that will be equal to what we say that will be equal to so simply that will be equal to कितना 6, 1 the 6 plus 5 मतलब कितना 11 correct friends so that will be equal to 11,400 correct difference 11,400 so 6 multiplied by 1900 is 11,400 so यह बना हमारा equation number third simply अभी हम लोग को equation second और equation third को solve करना है so simply हम लोग इस equation में से इस equation को subtract कर देते है क्या बलूंगा मै equation number second equation number what we say equation number third third equation में से क्या कर रहो मैं minus equation number second किजे subtraction क्या बनेगा simply that will be equal to 70x plus 6y is equal to कितना 21,000 इस में से मैं subscribe क्या कर रहो to 64x correct है is equal to यहाँ पर क्या बनेगा minus यहाँ पर minus यहाँ बनेगा so plus minus become cancels we can say 21,000 minus 11,400 that will be equal to 9,600 correct है so 64 multiply it will be divide so x will be equal to 9,600 divided by 64 so we can say x is equal to कितना x will be equal to divide किज़े that will be equal to 150 correct है और यह x क्या था मेरा तो यह x था मेरा what we say distance travel by Vishal correct है तो इसे हम लोग बोलेंगे it is in terms of kilometer correct है so यह वनी friends आपकी x की value correct है so और हमें पूछा क्या गया था हमें पूछा गया था distance travel by bus ही पूछा था जो हमारे पास मिला correct है okay friends तो x equal to हमें कितना मिला 150 और x क्या था यह था distance travel by Vishal by bus जो हमें पूछा गया था तो therefore हम लोग final क्या लिखेंगे therefore distance travel distance travel distance travel by bus distance travel by bus is कितना 150 km correct है 150 km जो हमें पूछा गया था correct है तो इस तरह से बना हमारा question number six इस particular question में वो आपको distance travel by aeroplane भी पूछ सकते है तो simply हम लोग क्या करेंगे जो x की value मिली यह x की value हम लोग equation number two या equation number one में substitute करेंगे तो उसके उपर से आप लोग को क्या मिल सकता है distance travel by aeroplane correct है वो बहुत आसान पाड है पर उन्होंने वो पूछा नहीं है इसलिए हम लोगोंने solve नहीं किया तो इस तरह से बना friends आपका question number six और उसी के साथ हम लोगोंने हमारा जो first chapter था linear equation in two variable उसमें का पहला practice set भी complete किया है so please pause the video and note down the content